नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। जैसे हमने बहुत बार बात करी है कि आत्मलोक के जो सात लोक है उसमें आत्माएँ रहती है। जैसे पृथ्वी पर हम जब मतलब हम जो लोग हैं वो सब समुदाय में रहते हैं, लेकिन उसमें भी जो ज़्यादा अमीर होगा वो अच्छे घर में रहेगा, जो बेचारा गरीब होगा वो एकदम कम मतलब आम, आम ऐसे घर में रहेगा। तो वैसे ही आत्मलोक में जो आत्माएँ होती है वो अलग अलग जगह पर रहती है। जैसे कोई एक बुरी एकदम आत्मा होगी तो वो एक बहुत ही अच्छी जगह पर वहाँ पर नहीं रहती। वहाँ पर आत्मलोक में सात ऐसे विभाग करे हैं। आत्मलोक में सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि कहीं ना कहीं जो अच्छी आत्माएँ हैं वो एक साथ रहती है और वो जो बुराई बुरी आत्माएँ हैं वो एक साथ रहती है। इसलिए जो बुरे मतलब लोग हैं या फिर बुरी आत्माएँ हैं वो अच्छे आत्माओं को वहाँ पर परेशान नहीं करते, वहाँ पर उनको कोई भी दुख नहीं दे सकते। तो इस तरीके से वहाँ पर चीज़ें हैं। आज हम दोस्तों पहले लोक के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर पहला जो लोक है वो किस तरीके से है, वहाँ पर आत्माएँ क्या करती है, वहाँ पर आखिर आत्माएँ कैसी होती है और वहाँ की आत्माएँ जो होती है उनका भविष्य क्या होगा। तो इसके बारे में आज हम जितना हो सके डिटेल में मतलब जानने की कोशिश करेंगे। तो जो पहला लोक है दोस्तों वो एकदम निचले स्तर का लोक ऐसा माना जाता है। पहला जो लोक है वो पापी लोगों का लोक है। मतलब कहीं ना कहीं अगर किसी इंसान ने पृथ्वी पर आकर बहुत ही ज़्यादा मतलब एक्सट्रीम ऐसे लेवल पे बड़े बड़े पाप करे, लोगों को मतलब खून करना, उन लोगों को बेघर करना, किसी की ज़िंदगी बर्बाद करना, तो इन सारी चीज़ों से क्या होता है कि वो जो इंसान है वो एकदम निचले स्तर पर चला जाता है। मतलब इंसान के एकदम नीचे गिरी हुई एकदम जो एक्सट्रीम लेवल है उसमें अगर वो पहुँच गया एक्सट्रीम स्तर पर, तो ऐसा जो इंसान है वो एकदम पहले लोक में चला जाएगा। ये जो पहला लोक है आखिर किस तरीके से होगा, तो इसके बारे में बड़ी बड़ी जो आत्माएँ हैं उन्होंने ये कहा है कि जो पहला लोक है वहाँ पर सबसे पहले सूरज की एक भी किरण नहीं है, वहाँ पर पूरे तरीके से अंधेरा है, वहाँ पर ज़रा भी एक भी किरण मतलब हमको नहीं दिखेगी, एकदम पूरे अंधेरे में एक दूसरे के साथ आत्माएँ वहाँ पर रहती है। वहाँ पर कैसी आत्माएँ होती है, तो वहाँ पर दोस्तों ऐसी ही बुरी ही आत्माओं का वहाँ पर एक समुदाय होगा और वहाँ पर वो एक साथ वहाँ पर रहते हैं। लेकिन एक साथ रह के भी जो बुरे लोग होते हैं वो कभी भी एक दूसरे के साथ प्यार से नहीं रह सकते। तो वहाँ पर भी जो आत्माएँ हैं वो एक दूसरे के साथ बहुत ही झगड़ेंगी, एक दूसरे को बुरा भला कहेंगे, एक दूसरे का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगी हमेशा। मतलब वो जो लोक है वहाँ पर जो आत्माएँ होती है वो एकदम मतलब दुख में ही जी रही होती है, इसलिए वो अपने मतलब जो भी उनको दुख मिल रहा है उसको बहुत बार वो दूसरे को मतलब कहीं ना कहीं उसका जिम्मेदार ठहराने की कोशिश करती है। तो इस तरीके से ज़्यादातर आत्माओं की वहाँ पर बात होती है। बहुत लोगों को ये भी लग सकता है कि आत्माएँ वहाँ पर किस तरीके से मतलब उनका शरीर कैसे होगा। तो जो बड़ी आत्माएँ हैं उन्होंने ये कहा है कि जो पहला लोक है वहाँ पर जो आत्माओं के शरीर है वो थोड़े से भारी होते हैं, मतलब आत्मा के लिहाज से भारी और उसमें मतलब उन्होंने ये कहा है कि अपने पाप कर्म के वजह से वो एकदम निचले स्तर पर जाते हैं और उनके जो आत्मा का मतलब शरीर है वो भी पूरा नहीं होता, वो कहीं ना कहीं आधा अधूरा होता है और वो एक दूसरे के साथ मतलब एक एक अच्छे मतलब अच्छे से माध्यम से चल भी नहीं पाते वहाँ पे। उनको कहीं ना कहीं कभी कभी रेंग कर चलना पड़ता है, एक ही जगह पे सालों तक रहना पड़ता है। इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा बुरी कंडीशन में वहाँ पर आत्माएँ रहती है। वहाँ की जो आत्माएँ होती है वो एक दूसरे के साथ झगड़ के एकदम रहेंगे, एक दूसरे को दोष देते बैठेंगी। एक मैंने मतलब एक हाल ही में एक किताब पढ़ी थी, उसमें एक इंसान जो था वो जेल में था और वो जो जेल में इंसान था वो ये कह रहा था कि वहाँ पर बहुत सारे क्रिमिनल वगैरह, बहुत सारे मतलब गुंडे वगैरह आते थे जेल में, वो जेल में रहते थे, उनको सज़ा मिलती थी। और वहाँ पर दोस्तों वो ये कहता है कि जितने भी लोगों से मैंने वहाँ पर बात करी कि कोई भी इंसान ये नहीं कहता था कि मेरी गलती है, कि मेरी गलती की वजह से मैं मुझे मतलब कहीं ना कहीं बुरी राह पर मैं चला गया या फिर मेरे मन में बहुत ज़्यादा लोभ आया। वो हमेशा यही कहते थे। सबसे पहले वो दोष देते थे अपने माता पिता को कि उन्होंने मुझे अच्छे संस्कार नहीं दिए, उन्होंने मुझे सब कुछ चीज़ें मतलब बचपन में दिए नहीं, इसलिए मैं धीरे धीरे मतलब अपराध की दुनिया में बढ़ते गया। दूसरा वो दोष देते थे समाज को कि समाज ने मेरे साथ ये किया वो किया। तो इन सारी चीज़ों से उसने मतलब उस लेखक ने यही कहने की कोशिश करी है, ये बात हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो इंसान कुछ बुरा करेगा तब वो दूसरे को ही दोष देते बैठेगा। और आत्मलोक का जो पहला लोक है वहाँ पर ऐसी ही ज़्यादातर आत्माएँ होती है। वो क्या बोलेंगे कि मैंने मतलब मैंने तो कुछ अपने जान जानबूझकर कुछ बुरा नहीं किया है और कहीं ना कहीं दूसरा इंसान की गलती थी, उसके वजह से मेरे सामने ऐसे हुआ। इन सारी चीज़ों में ये खुद गलती करेंगे और खुद के पाप के वजह से ये निचले स्तर पर गए हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये दूसरे को ही दोष देते बैठेंगे। तो इस तरीके से मतलब कहीं ना कहीं पहले लोग की आत्माओं की मतलब कहानी है। अब आखिरी बात ये आती है दोस्तों कि इनका आगे क्या होता है, आखिर इन, इन लोगों के सामने आखिर क्या आगे हो सकता है, क्योंकि हमेशा मतलब वो ऐसे तो पड़े नहीं रह सकते। तो जो बड़ी आत्माएं हैं दोस्तों, उन्होंने ये कहा है कि जो ऐसी लोक है, ऐसे मतलब लोक की जो आत्माएं होती है, उनके साथ कुछ इस तरीके से होता है कि उनको सुधरने का मौका दिया जाएगा, उनके सामने कुछ ऐसी चीज़ें रखी जाएंगी कि जैसे कोई एक आत्मा है उसको सुधरना है, अभी वो परेशान हो गई है निचले स्तर पर, कोई भी मतलब ऐसे स्तर पर नहीं रहना चाहेगा। जो आत्मा है वो यही कहते हैं कि कोई भी अच्छा इंसान, आप और मेरे जैसा जो एक साधारण इंसान है, तो वो ऐसे जगह पे एक पल भी रहना नहीं चाहेंगे। तो समझो कोई एक आत्मा वहाँ पे है पहले स्तर पे जिसने बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े पाप किए हैं, अगर वो आत्मा वहाँ से सुधरना चाहे या फिर वहाँ से ऊपर मतलब आना चाहे, तो ऐसे समय में क्या होता है दोस्तों कि उनको कहीं ना कहीं दिल से प्रार्थना करनी पड़ती है, दिल से मतलब अफसोस होना पड़ता है कि हाँ मुझे अब दिल से, दिल से यहाँ पे जाना है और जो भी मेरी गलती थी मैं उसको मानता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों उसको मदद करने के लिए कोई आत्मा आ जाएगी और वो जो आत्मा है उसको सारी चीज़ें कहेगी कि तुमने इतने इतने पाप किए हैं, यहाँ से छूटने के लिए तुमको ये ये मतलब भुगत कर लाइफ में आगे बढ़ना होगा। तो उसके लिए वो अगर मानती है तो ठीक होता है और उसके बाद वो बाद में मतलब अच्छे से आगे बढ़ सकती है। लेकिन अगर उसको पश्चाताप हुआ तो डायरेक्ट मतलब ऊपर के लोग जाएंगे, ऐसे नहीं होता। वहाँ से एक अच्छी गति पे जाने के लिए सबसे पहले उनको मतलब पछतावा होना चाहिए, उसके बाद उनके जो भी पाप उन्होंने किए हैं उसको भुगतने की उनकी तैयारी होनी चाहिए।
बहुत बार क्या होता है कि पहले लोक की आत्माओं की जो पाप है वो बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए क्या होता है कि उनको कहीं ना कहीं जानवर के भी कुछ जन्म लेने पड़ते हैं कि जहाँ पर जानवर के मतलब जैसे उनको रहना पड़ेगा, एक जानवर का जन्म लेके मतलब उनको जीवन काटना पड़ेगा। उसके बाद धीरे धीरे एक इंसान के रूप में उनका जन्म भी होगा। और उसके बाद क्या होगा दोस्तों कि जैसे उन्होंने लोगों को पाप मतलब लोगों को दुख दिया है, लोगों के साथ बुरा व्यवहार किया है, इन सारी चीज़ों का सामना उनको खुद करना पड़ेगा। और जैसे जैसे इसका सामना अच्छे से वो करती है वैसे वैसे वो एक एक लोक ऊपर जाएगी, कहीं बाद में वो दूसरे लोक में, तीसरे लोक में ऐसे ऐसे जाते जाते बाद में वो उच्च लोक पर जा सकती है। तो इस तरीके से जो पहला लोक है वो एकदम अंधेरे से भरा है। वहाँ पर जो आत्माएं रहती है उनका पूरा शरीर नहीं होता। वहाँ पर जो आत्माएं रहती है एक दूसरे के साथ झगड़ते ही रहते हैं। वहाँ की जो आत्माएं होती है एकदम बुरी परिस्थिति में रहती है और वहाँ से अगर उनको छूटना होगा तो सबसे पहले अफसोस करना होगा, पछतावा उनको दिल से होना चाहिए, अपने जो भी पाप कर्म किए उसको स्वीकारना होगा, क्योंकि लोग नहीं स्वीकारते, नहीं मेरी गलती ही नहीं थी, मैं तो मतलब बराबर हुई। इस तरीके से अगर हम कोई कहेगा आत्मा वो, तो वो वहीं पर पड़ी रहेगी। उसके बाद उन सारी चीज़ों को स्वीकारना और उस सारे मतलब पाप कर्म को भुगतना, क्योंकि अगर किसी को ये कहा जाए कि तुम बस मतलब अपना पछतावा करो और उसके बाद छूट जाओगे तो वो हो सकता है कि झूठा मूठा पछतावा करे। लेकिन अगर वो आत्मा को ये कहे कि उस पाप को तुम्हें स्वीकारना भी है और वो जो भी पाप किए हैं तुमने उससे मतलब कहीं ना कहीं उसको तुमको खुद भुगत कर ही तुम आगे बढ़ पाओगे, तो ऐसे समय में उसको जो अगर पछतावा हुआ तो एक सच्चा पछतावा ही वो कहा जाएगा और उस तरीके से दोस्तों बाद में उसका आगे का रास्ता बन जाएगा। और धीरे धीरे ऐसे बहुत सारी आत्माएँ हैं जो आज मोक्ष तप मोक्ष पथ पर कहीं ना कहीं चली गई है, लेकिन एक समय में वो पहले लोक में तो इस इस तरीके से मतलब बहुत सारी आत्माएं बहुत अच्छे से सुधरती भी है। तो इस तरीके से मतलब कहीं ना कहीं जो पहला लोक है वो एकदम भयानक लोक है। आत्मलोक में बहुत ही निचले स्तर की जो जगह है वो पहला लोक है। इसके बाद दोस्तों अगले वीडियो में हम दूसरे लोक में आत्माएं किस तरीके से रहती है, उनका आगे का रास्ता, वो आखिर किस तरीके से एक दूसरे के साथ व्यवहार करती है, इसके बारे में हम ज़रूर जानकारी लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपको पास्ट लाइफ रिग्रेशन या फिर हमारे अपनों के लिए automatic writing करनी है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। हम आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में ज़रूर बताएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।